नमस्कार दोस्तों, आइए देखते हैं कि कल मार्केट कैसे कामकाज कर सकती है। मैं कोई पर्टिकुलर व्यू नहीं बनाऊंगा, सिर्फ रेंज देखने की कोशिश करेंगे और ये देखेंगे मार्केट में आज कामकाज कैसे हुए और ऑप्शन चेन से क्या इंडिकेट हो रहा है। मैं डाटा को देख रहा था, ऑप्शन चेन से कुछ ज़्यादा इंडिकेट तो नहीं हो रहा, लेकिन जो डाटा बना है उसको एनालिसिस करते हैं। रिटेलर मिक्स व्यू लेके गए हैं, F I I mix to bullish view लेके गए हैं और प्रॉस मेरे मिक्स व्यू और डी I I भी मिक्स व्यू, मतलब चारों प्लेयर्स बजट से पहले मिक्स व्यू बनाते हुए। रिटेलर कॉल और पुट दोनों खरीदा है, इसका मतलब ये हेजिंग करके चला है, लेकिन क्या इसके हाथ कुछ आएगा, बहुत बड़ा सवाल है। एफ I I call से पूरी तरह से निकलते हुए देखिए बड़े इवेंट से पहले, क्योंकि इन्होंने तो पहले सेलिंग करनी शुरू की हुई थी, बड़े इवेंट से पहले आज भी ये जो है शॉर्ट कैरी करके गए हैं। तो क्या कल शॉर्ट सिक्वीज होगा, ये ट्रैप होंगे, वो इंपॉर्टेंट है देखना, और क्या कंडीशन है ट्रैप होने की वो भी देखेंगे। प्रॉस पुट बेच के गए हैं, इंडेक्स कॉल भी बेच के गए हैं, फ्यूचर स्टॉक फ्यूचर सब कुछ बेच के गए हैं, और डी I I जो है थोड़ा सा इंडेक्स फ्यूचर खरीदा है और स्टॉक फ्यूचर बेचे हैं। नेट नेट बेसिस पे रिटेलर अब sixty seven thousand contract long side पे है, अच्छे खासे लॉन्ग है। D I I F I I दोनों नेगेटिव हैं। एफ I I ने जरूर आज अपने थोड़ी सी पोजीशन जो है वो शॉर्ट क्लोज किए हैं, बारह हज़ार कंट्रैक्ट, और थोड़े से लॉन्ग भी ऐड किए हैं। और प्रॉस ने भी थोड़े से लॉन्ग क्लोज किए हैं और थोड़े से शॉर्ट भी क्लोज किए हैं। अब इनके पास नाइनटीन थाउजेंड कंट्रैक्ट है। अभी भी यहाँ पे रिटेलर का पलड़ा भारी है। क्या कल देखना इंपॉर्टेंट होगा कि आ, मार्केट अच्छा खासा जंप लेती है और सत्रह हज़ार छः सौ, चार सौ, साढ़े चार सौ क्या ये लेवल क्रॉस होते हैं, नहीं होते तो नीचे वाली तरफ कहाँ पे आके रुक सकती है। अब रिटेलर ने क्या किया है, पुट भी खरीदी है। आप देखिए अब इनके पास दो लाख छियालीस हज़ार कंट्रैक्ट हैं जो पुट इसने राइट की हुई है। सत्रह लाख एक लाख चौहत्तर हज़ार, one lakh seventy four thousand call इसने खरीदी है और एफ I I मात्र four nine four two contract इनके पास हैं। एक लाख अस्सी हज़ार कंट्रैक्ट प्रॉस जो है बेच के गए हैं बड़े इवेंट से पहले। इसका मतलब इनको भी डर नहीं है कि कल कुछ बजट में ऐसा आएगा जिससे मार्केट ऊपर खींच सकती है। लेकिन ये तो इंट्रा में देखने वाली बात है कि कल डाटा कैसे बने बनेगा, क्योंकि आज जो इकोनॉमिक सर्वे आया है उसमें कुछ ऐसा कुछ भी इंडिकेट नहीं हुआ सिवाय इसके कि ग्रोथ ग्रोथ प्रोजेक्शन जो है जीडीपी के आंकड़े दिखाए गए हैं, अच्छे खासे दिखाए गए हैं, आएंगे कहाँ से क्या पता। और क्या ये वर्ल्ड से भी हम आगे चलेंगे, कहने को तो बहुत कुछ होता है लेकिन असल में होता कुछ हो रही है। आ, वो सारी चीज़ें जो है बड़े प्लेयर्स को सब पता है। अब पुट भी एफ I I के पास दो लाख चार हज़ार कंट्रैक्ट हैं, डी I I के पास छियालीस हज़ार कंट्रैक्ट हैं। स्टॉक फ्यूचर में thirty lakh ninety one thousand contract retailer के पास हैं, F I I fifty seven thousand contract है, दो लाख चार हज़ार कंट्रैक्ट जो है प्रॉस के पास है। मतलब मिक्स डाटा है, कहीं कुछ भी बड़ा इंडिकेशन नहीं है। हाँ, एक बात जरूर है, बड़े इवेंट से पहले F I I negative position बना के गए हैं और अगर कल बजट में कुछ ऐसा आता है तो मार्केट उसको क्या करेगी, अगर welcome करेगी तो ये अच्छी खासी शॉर्ट कवरिंग आएगी। फिर आप देखोगे ये सारे कंट्रैक्ट यहाँ से माइनस हो जाएंगे और ये सारे यहाँ पे ऐड हो जाएंगे। अब क्या पॉसिबिलिटी बनती है आज के इकोनॉमिक सर्वे, जो मैं तीन चार दिन से अगर आप मेरा वीडियो देख रहे हो तो मैं बोल भी रहा था कि इकोनॉमिक सर्वे आएगा, हम बुलिश होंगे, इकोनॉमिक सर्वे आएगा, मार्केट बुलिश बंद होगी और आज आपने देखा बुलिश क्लोजिंग दे के बंद भी हो गई। अब कल क्या होना चाहिए, या तो एस टी टी पे कोई बात होनी चाहिए या एल टी सी जी पे कोई बात होनी चाहिए। अगर इन दो बातों पे बात नहीं हुई तो मार्केट जो है मुझे नहीं लगता कि सस्टेन करे, करेगी ऊपर के लेवल्स पे। तो कंपनीज का बताया जा रहा है कि काफ़ी अच्छे रिजल्ट हैं, बट कुछ भी ऐसा रिजल्ट सिवाय बैंकिंग के किसी भी कंपनी के ऐसे बम्पर रिजल्ट नहीं है, आपने देख लिया जो मार्केट को पसंद आए हैं। तो दो चीज़ें हैं जिस पे मार्केट सुनना चाहेगी आ, कि कुछ टैक्स टैक्स में कटौती की जाए। सरकार के पास वैसी कोई गुंजाइश अभी है नहीं, दिख नहीं रही कि टैक्स में कोई बड़ी कटौती वो कर पाएंगे। टैक्स पेयर को राहत मिलेगी, उसमें भी कुछ नहीं नज़र आ रहा। अब टैक्स कलेक्शन को लेके बड़ी चर्चा थी कि बम्पर टैक्स कलेक्शन हुआ है, ऐसा हुआ है, वैसा हुआ है, क्या उसके बिहाफ पे सरकार कोई कटौती कर पाएगी, वैसा भी कुछ नहीं लग रहा। आ, किसानों के लिए बजट होगा आ, ऐसा लग रहा है, लेकिन अगर पीछे ट्रेंड देखें, ओवरऑल देखें तो मुझे लग रहा है कि आ, अगर सब कुछ ठीक रहा, कुछ ज़्यादा उथल पुथल नहीं की, तो मार्केट बजट को welcome करना चाहिए। दूसरा, आ, सरकार मुझे लग रहा है कि कुछ ऐसा जरूर बजट में करेगी जिससे स्टॉक मार्केट को बूस्ट मिले, आ, शायद ऐसा कुछ करने को देखने को मिले। उसका रीज़न यह है कि जो एल आई सी का I P O है, अगर मार्केट निराश होती है, मार्केट पार्टिसिपेंट निराश होते हैं, मार्केट पोस्ट बजट गिरती है, उससे सरकार का जो एल आई सी का डिसइन्वेस्टमेंट है उसमें दिक्कत आ सकती है, आ, क्योंकि रिटेलर अच्छे खासे ट्रैप हुए पड़े हैं, उनको निकलने का मौका नहीं मिल रहा। आज भी देखो उन्होंने हेजिंग के लिए कॉल और पुट दोनों खरीद ली, लेकिन आप देखोगे कि अगर बजट बहुत अच्छा भी आया, अब जैसे ही बजट की स्पीच होगी ऑप्शन के प्राइसेस वैसे ही आस्ता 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 आपको क्रैश होने देख, देखने को मिल जाएगा। आ, मतलब अभी ऑप्शन एटलीस्ट फिफ्टी परसेंट महंगे हैं।
अगर कोई 200 की चीज़ है उसका प्राइस है 100, लेकिन वो सिवाय राइटर्स ने उसको ऊपर के लेवल पे राइट करने के लिए रखा हुआ है और कुछ भी बड़ा इवेंट होता है उससे पहले जो है ऑप्शन के प्राइसेस वैसे तेज होते हैं। तो आप देखोगे अगर बजट की स्पीच जैसे स्पीच चल रही होगी वैसे ऑप्शन के प्राइसेस क्रैश हो रहे होंगे। तो मुझे ये लग रहा है ज़्यादा उथल पुथल नहीं करनी चाहिए, एक आधा दिन वेट कर लो, वॉच कर लो, देख लो, बजट को समझ लो, उसके बाद जो है पोजीशंस बनानी चाहिए। मार्केट कहीं नहीं जाने वाली। और ये चीज़ आपको यहाँ से इंडिकेशन देखने को मिलेगी। अगर बहुत ही ज़्यादा बुलिश होता तो एफ आई आई आज एक लाख कंट्रैक्ट कॉल में लॉन्ग होते हैं। उनको भी लग रहा है कि बजट में ऐसा कुछ नहीं आएगा, खरीदने को अभी टाइम बहुत है, और इतने महंगे रेट पे उन्होंने अपने पूरे के पूरे कॉल जो है वो सिक्योर ऑफ कर दिए, रिटेलर्स को बेच दिए। और वैसे भी प्रॉस ने भी जो है वो अच्छा खासा माल बेचा हुआ है। एफ आई आई का खरीदने में इंटरेस्ट नहीं है, खरीदने का इंटरेस्ट सिर्फ रिटेलर का है और बेचने में इंटरेस्ट है प्रॉस का। अगर कल कुछ होता भी है तो रिटेलर को यहाँ से कुछ नहीं मिलने वाला है और प्रॉस जो है वो 50% गेन जो है वैसे ही कॉल्स में ले लेंगे। तो ये गेम रही यहाँ पे जो कॉल्स रिटेलर पूरे बुलिश बने बैठे हैं। तो कल ये सिर्फ ये देखते रहेंगे कि मेरा भाव आए, मेरा भाव आए, भाव कैसे आएगा कोई पता नहीं। इसलिए अगर कोई कॉल लेके गया बजट स्पीच शुरू होने से पहले अगर मौका मिलेगा तो जरूर निकल जाना, ये मेरी आपको एक एडवाइस है। अब यूएस मार्केट अभी नीचे कामकाज कर रही है, यूएस भी यूरोपियन ऊपर है, हम ऑलमोस्ट फ्लैट है एसजीएक्स निफ्टी। अब आज भी एफ आई आई छत्तीस सौ crore, three thousand six twenty four, तीन हज़ार करोड़ से ज़्यादा की सेलिंग करके गए हैं और उतनी बाइंग डी I I ने कर ली है। बजट से पहले डी I I bullish होते हुए नजर आ रहे हैं। और ऐसा भी है कि बजट से पहले कोई बड़ी क्रैश ना आए, आ, शायद ये सरकार की तरफ से भी हिदायत हो सकती है। अब 17,339 पे क्लोजिंग हुई है, क्लोजिंग तो अच्छी हुई है आज, लेकिन कल क्या बेस बन सकता है? बेस दोस्तों कुछ भी बन सकता है। आप देखो पुट भी ऐड हुई है, सत्रह हज़ार पे चौदह हज़ार कंट्रैक्ट हैं और सत्रह पाँच सौ, सत्रह चार सौ पे भी ऐड हुए हैं, तीन सौ पे भी ऐड हुए हैं और यहाँ पे अनवाइंडिंग हो गई। ऑप्शन चेन में डाटा बहुत ही कम है, बहुत ही ज़्यादा कम। हम पचास पचास हज़ार, साठ साठ हज़ार कंट्रैक्ट देखते थे। ऊपर के लेवल पे कहाँ पे रेजिस्टेंस है, कहीं पे भी नज़र नहीं आ रही मुझे मीनिंगफुल रेजिस्टेंस। पचास हज़ार कंट्रैक्ट सत्रह पाँच सौ पे हैं और सत्रह हज़ार पे पैंतालीस हज़ार यहाँ पे हैं। डाटा बहुत ही कम है, आ, लेकिन जो डाटा बना हुआ है उस हिसाब से रेंज क्या रह सकती है, आ, ये सारा डिपेंड करेगा कि आपका बजट सेशन कैसे बढ़ेगा। क्योंकि कल आप देखोगे अगर मार्केट फ्लैट भी क्लोजिंग हुई तो ये जो आज 101 पे प्रीमियम ये पुट का है सत्रह हज़ार, ये तीस चालीस रुपये ही रह जाएगा।
और वही हाल काल का भी होगा जो एक सौ छियासठ पे बंद हुई है। तो मैं अभी कोई व्यू नहीं बना रहा, ऑप्शन चेन मेरे लिए आज बेमानी है। और इंपॉर्टेंट इवेंट से पहले अगर हम कोई व्यू बनाते हैं तो ये हमारी पागलपना है, क्योंकि आपको महंगी चीज बेची जा रही है, राइटर्स हावी हैं और हम वो खरीद के बैठ जाएं। आप देखो कब आपने देखा था पिछले एक साल में, सिवाय जब हमारा कोविड का दौर आया था, कि ऑप्शंस के प्राइसेस कुछ भी थे, 80 पे जो है वो विक्स चला गया था और कुछ भी प्राइसेस ऑप्शन के जिस रेट पे था उसी रेट पे बिक रहा था। लेकिन अब कल इवेंट है तो 300 पे थ्री थर्टी नाइन पे आपकी क्लोजिंग हुई है, दस हज़ार यहाँ पे भी कंट्रैक्ट है, पंद्रह हज़ार यहाँ पे भी कंट्रैक्ट है। ये भी कॉल रिटेलर खरीद के गया है, पुट भी रिटेलर खरीद के गया है। तो रिटेलर का क्या होगा वो रिटेलर ही जानता है। और इसीलिए जो है मैं कल के लिए कोई भी रेंज अभी जो है वो प्रिडिक्ट नहीं कर रहा। मुझे ऑप्शन चेन से अभी कोई भी रेंज जो है वो नहीं समझ में आ रही। उसका रीज़न ये है किस तरफ लाइव मार्केट में डाटा घूम जाए कोई पता नहीं, किस तरफ आपको चार चार लाख पाँच पाँच लाख कंट्रैक्ट जुड़ते हुए नजर आ जाएं कोई पता नहीं, लाइव मार्केट में हैवी पोजीशन कल कौन बनाएगा कोई पता नहीं। और जब ये पता कुछ नहीं है तो हम ऑप्शन चेन के बेसिस पे कुछ भी स्टडी नहीं कर सकते। लेकिन अगर नीचे की तरफ गई तो सत्रह हज़ार पहला सपोर्ट है, उसके बाद सोलह आठ सौ दूसरा सपोर्ट आप देखते हुए। और यहाँ पे मार्केट सपोर्ट लेगी क्या करेगी, अब तीन परसेंट चार परसेंट चढ़ती है या तीन चार परसेंट नीचे की तरफ आती है, वो सब लाइव मार्केट में स्टडी का विषय है। अब Banknifty, क्योंकि रिटेलर दोनों तरफ से हैजिंग करके गया, उसने कॉल भी खरीदी है पुट भी खरीदी है, किसी एक तरफ तो जाएगी, ऐसा ना हो किसी एक तरफ भी ना जाए। अड़तीस हज़ार पे क्लोजिंग हुई है और अड़तीस हज़ार यहाँ पे भी सेम डाटा मैं देख रहा था, यहाँ पे भी हम कुछ नहीं कह सकते। बाईस हज़ार कंट्रैक्ट यहाँ पे है, हल्की सी यहाँ अनवाइंडिंग है, यहाँ पे भी पुट में एडिशन हो गई है। सैंतीस पाँच सौ पे भी हल्की सी एडिशन है, बत्तीस हज़ार, कोई मतलब मीनिंगफुल डाटा नहीं है। जहां हम देखते थे सपोर्ट और रेजिस्टेंस ऑप्शन चेन में इतने कम में कुछ भी समझ नहीं आता, क्योंकि राइटर्स ने यहाँ पोजीशन बनाने से परहेज किया इन द मनी. उन्होंने क्या किया है आप एक बार देखिए, बड़ी पोजीशन तैंतीस पाँच सौ पे, चौंतीस हज़ार पे ये पोजीशंस बनाई हैं, सात हज़ार कंट्रैक्ट ऐड हो गए सोलह रुपये पे, क्योंकि रिटेलर के पास लिमिटेड मनी होती है तो वो दूर दूर तक सत्ताईस रुपये में उसने बना ली है कि चलो जाएंगे तो सत्ताईस पैंतीस हज़ार पे आठ हज़ार कंट्रैक्ट ऐड हो गए हैं चौतालीस रुपये पे। यही आप देखोगे आ, कुछ राइटर्स हैं उन्होंने अपनी प्रीमियम को हेज करने के लिए दूर दूर की बना ली हैं। और आप इसीलिए अगर फ्रैंकली स्पीकिंग बजट नहीं होता तो ज़रूर एनालाइज करते, ऑप्शन चेन को क्रैक करने की कोशिश करते, क्योंकि बजट है इसीलिए जो है मैं किसी बायस व्यू के साथ नहीं जाऊंगा।
और माइट भी बजट होने की वजह से मैं शायद कल थोड़ा सा बिजी भी रहूँगा, इसीलिए अपडेट नहीं कर पाऊँगा कि क्या चल रहा है, क्योंकि फ्री काफ़ी तेज़ी से जो आप देखोगे ऑप्शन के प्रीमियम चेंज होते हैं बजट वाले दिन। इतने सालों से यही चीज़ हम देखते आए हैं, मैं सीखता आया हूँ। तो मुझे लग रहा है अगर कोई तेज़ी से नीचे की तरफ कट आएगा वहाँ पे आपको खरीदना चाहिए, जब तक बजट स्पीच ओवर नहीं होती ऊपर की तरफ जाती है वहाँ बेचना चाहिए। दोनों तरफ की आपको कल ट्रेडिंग करने के मौके मिलेंगे। लेकिन एक चीज़ का परहेज करना, बजट स्पीच के दौरान दौरान या बजट शुरू होने से पहले जो कर लोगे कर लोगे, स्पीच होने ख़त्म होने के बाद कम से कम बजट को 15-20 मिनट आधा घंटा समझने की कोशिश करना, क्योंकि ये वही दौर होता है जब मार्केट बड़ी तेज़ी से अप या डाउन का मूव देती है और उसमें अगर ट्रैप हो गए तब निकलना जो है आपके लिए आने वाले दिनों में मुश्किल हो सकता है। तो या तो अगर आपको ऑप्शंस की समझ नहीं है, सीख नहीं है, तो शांति से एक आध दिन ओवर हो लेने दो, बजट के में क्या आता है वो समझ लेने दो और उसके बाद जो है हम पोजीशन बनाने की कोशिश करेंगे। तो इसीलिए मैंने आज जो है ऑप्शन चेन को इग्नोर किया है, कोई भी व्यू बनाने से मैं यहाँ पे क्या है बच रहा हूँ, परहेज कर रहा हूँ। Banknifty कल 39,000 40,000 भी दिखा सकती है और 36,000 भी दिखा सकती है। अभी के मेरे एक्सपीरियंस को ध्यान में रखते हुए, और क्या पता हम फ्लैट क्लोजिंग होते हुए ही मार्केट को देखें, तो इसीलिए जो भी होगा लाइव मार्केट पे डाटा पे नजर रखेंगे। इसी के साथ दोस्तों ये वीडियो मैं यहीं ख़त्म करने इजाज़त चाहता हूँ। उम्मीद करता हूँ कि आप भी किसी पर्टिकुलर व्यू के साथ बायस होके मार्केट में कल ट्रेड नहीं लोगे और पोजीशन नहीं बनाओगे। जो कुछ होगा बजट को डिकोड करते हुए ही अपनी पोजीशंस बनाना। इसी के साथ वीडियो करता हूं खत्म। नमस्कार, जय हिंद।